आपका?
जी, ए के मिश्रा।
सर ये बताइए कि आप अच्छे खासे राजनीतिक जानकार हैं, क्या लगता है क्या इस समय देश में चल रहा है राजनीति को लेकर के, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की नीतियों को लेकर के जनता में किस तरह का वो है?
देखिए, सबसे पहले मैं आपको ये बताऊंगा कि जो हम महसूस कर रहे हैं, अगर बहुत क्लोजली दो चार साल पहले से अगर हम वॉच करें तो भारतीय पॉलिटिक्स में ये एक बहुत बड़ा ट्रांजिशन का फेज चल रहा है। पूरे पैरामीटर्स भारतीय पॉलिटिक्स के, चाहे वो वोटर बिहेवियर का हो, चाहे पॉलिटिक्स करने का जो तरीका हो, चाहे मुद्दे हो, वो बदल रहे हैं। आपको याद होगा कि चार पाँच साल पहले दो हज़ार चौदह के पहले तक वोटिंग किन मुद्दों पे होती थी, कैसे होता था, रीजनल पार्टियों का डोमिनेंस क्या था। अब यहाँ पे ये देखने वाली बात है कि अब सारा का सारा डोमिनेंस जो है वो रीजनल पार्टी से हट के नेशनल पार्टी पे आ गया है। वोटर्स की प्रेफरेंस बदल गई है, डोमिनेशन फैक्टर जो होता है वो बदल गया है, लेटेंट डायनामिक्स बदल गया है। तो मुझे लगता है कि विश्व में एक ये एक बहुत अच्छा जो है समय भारतीय डेमोक्रेटिक सिस्टम के लिए चल रहा है कि राजनीति में, पॉलिटिक्स में स्वच्छता आ रही है, ट्रांसपेरेंसी आ रही है, वोटर जागरूक हो रहे हैं। और यही रीज़न है कि सारे प्री पोल जितने भी बड़े बड़े चैनल रिजल्ट दिखाते हैं वो सब फेल हो जाते हैं। वोटर का बिहेवियर टोटली अनएक्सपेक्टेड हो गया है और ऐसा इसलिए हो रहा है क्योंकि आज की डेट में वोटर अपने आप में सारी जानकारी रखता है और वो अपना डिसीज़न खुद लेता है बिना किसी बिचौलिए या इन्फ्लुएंसर के उसमें इन्फ्लुएंस में आकर के। तो ये एक बहुत बड़ा ट्रांजिशन फेज़ है और दो चार साल, अगले पाँच छः सालों में भारतीय राजनीति का पूरा परिदृश्य ही बदल जाएगा। सर
ये बताइए कि विपक्ष आखिरकार हमारा इतना कमज़ोर क्यों है?
देखिए, पॉलिटिक्स या political consulting अगर मैं अगर बात करूँ उस हिसाब से तो पॉलिटिक्स अपने आप में एक सबसे कॉम्प्लेक्स सिस्टम है सर। इंडिया जो है वर्ल्ड की सबसे कॉम्प्लेक्स डेमोक्रेसी है, सबसे बड़ा थाउजेंड टाइप ऑफ पर्सन्स यहाँ रहते हैं, एक सौ बीस करोड़ का रिलीजियस, इसके साथ साथ सोसाइटी के जो है बहुत सारे सब सेगमेंट्स हैं, सब कल्चर्स हैं। तो इसको मैनेज करना बहुत ही माइक्रो स्ट्रेटजिक लेवल का काम है। दूसरा पॉइंट ये है कि अगर जब भी आप पॉलिटिक्स मैनेज करने जाते हो तो आपको different different sub segments, human behaviour, voter behaviour, sociological factor, बहुत सारे फैक्टर्स को देखना पड़ता है। पहले पॉलिटिक्स जो होती थी वो ब्लाइंड वे में होती थी कि आपने कोई एक नारा दे दिया, कोई मुद्दा दे दिया, वो चल गया। लेकिन अब छोटे छोटे सब सेगमेंट्स को, छोटे छोटे जो ग्रुप है, सब ग्रुप्स है, पॉलिटिक्स विद इन पॉलिटिक्स है, इन सब के डायनामिक्स को देखते हुए आपको अपना वो मुद्दा बनाना होता है, पूरी प्लानिंग करनी होती है। दूसरी चीज़ ये है कि कहीं ना कहीं विपक्ष के अंदर भी एक कमजोरी ये है कि एक तो उनकी रणनीति सही नहीं है। अगर रणनीति सही है तो प्रेजेंटेशन उतना इफेक्टिव नहीं है, टाइमिंग उतना इफेक्टिव नहीं है, और उसके बाद जितने भी सब ग्रुप्स हैं, पॉलिटिक्स विद इन पॉलिटिक्स की जो मैंने बात की है, वो उसको उतने अच्छे तरीके से नहीं उठा पा रहे हैं। चौथी चीज़ ये, तीसरी चीज़ मैं ये बोलना चाहूँगा कि पॉलिटिक्स कोई चुनाव या इलेक्शन की डेट डिक्लेयर होने के एक महीने पहले की बात नहीं है। ज़्यादातर ये होता है कि जब इलेक्शन डिक्लेयर होता है तब पार्टियां तैयारी करती हैं, सोती रहती हैं। सर ये बहुत सिंपल सी चीज़ है, अगर पॉलिटिक्स के वर्ल्ड में आप अपना सिक्स पैक ऐप बनाना चाहते हो तो आपको डेली ये चीज़ें करनी पड़ेंगी। पॉलिटिक्स आपको सोसाइटी में रहना पड़ेगा, मुद्दे उछालने पड़ेंगे, आपको अब हार्ड कोर जो है ग्राउंड लेवल पर आपको काम करना पड़ेगा, तभी जाके आप जो है सक्सेस हो पाएंगे। विपक्ष की सबसे बड़ी जो लैकिंग है वो मुझे ये लगता है कि वो रेगुलर काम नहीं करती हैं। आप हारे या जीते, काम रेगुलर करते रहिए सर।
हाल ही में अगर हम बात करें तो गुजरात में चुनाव होने जा रहे हैं।
हम्म
हार्दिक पटेल ने जो है एक तरफा तरीके से अब बातों ही बातों में कांग्रेस का समर्थन किया है, बीजेपी को बिल्कुल दरकरार किया है। तो क्या लगता है कि हार्दिक के आने से जो राजनीति है वहाँ की या जो आगे चुनाव हो रहे हैं उसमें कुछ फर्क पड़ेगा?
देखिए, अगर माइक्रो स्ट्रेटेजिक वे में देखा जाए, बीइंग ए political consultant, तो मैं आपको बोलूँगा कि एक मिनिमम थ्रेशोल्ड लेवल होना चाहिए मिनिमम एक्सपेक्टेड जो है इम्पैक्ट को डालने के लिए। ठीक यही एग्जाम्पल आप उत्तर प्रदेश में देखिए, समाजवादी पार्टी और उसके साथ साथ राहुल गांधी जी ने हाथ मिलाया था, लेकिन रिजल्ट बिल्कुल भी एक्सपेक्टेड नहीं थे। तो हार्दिक पटेल का भी अगर देखा जाए, जो अभी तक, हालांकि किसी भी दिन ये रिजल्ट चेंज हो सकता है एक दिन पहले तक, लेकिन अभी तक जो एनालिसिस है ठीक है वो एक हो सकते हैं, कुछ उनका वोट बैंक शेयर बढ़ सकता है, कुछ सीटें बढ़ सकती है, लेकिन बात अगर सरकार बनाने की की जाए तो अभी भी बीजेपी के टक्कर में अगर देखा जाए तो इनका इम्पैक्ट उतना ज़बरदस्त नहीं हो पा रहा है कि वो उतनी सीटें एश्योर कर पाएँ। This is one thing. Second thing, अगर ये देखा जाए कि देखिए एक चीज़ है, विपक्ष एक नहीं सारे विपक्ष एक हो जाए। अब आज जो मैंने आपको बोला कि ये ट्रांजिशन फेज चल रहा है पॉलिटिकल इन्वायरमेंट का, तो केवल रैली कर लेना, इवेंट कर देना, भाषण दे देना, कुछ भी बोल देना, इससे जनता इन्फ्लुएंस नहीं होती है सर। जनता तालियां तो बजा लेगी लेकिन वो वोट में कन्वर्जन नहीं होता है। क्राउड होती है, देखिए क्राउड हर नेता, राहुल गांधी के साथ भी यूपी में क्राउड थी, अखिलेश यादव के साथ भी थी, लेकिन प्रॉब्लम यह है कि वो क्राउड वोट में कन्वर्ट नहीं हो पाई। सेम हार्दिक पटेल के साथ भी क्राउड <clears throat> आपको दिखेगी, कांग्रेस के साथ भी क्राउड दिखेगी, लेकिन उसमें कितना वो वोट में कन्वर्ट होता है ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है। मेरे ख्याल से बीजेपी बहुत अच्छे तरीके से स्ट्रेटजिक वे में मैनेज कर रही है। उनको ये पता चल गया है कि क्राउड को वोट में कन्वर्ट कैसे किया जाए, means conversion of crowd into effective votes, ये एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ होती है सर। और विपक्ष, मुझे लगता है अभी विपक्ष को इस चीज़ पे और काम करने की ज़रूरत है। सारा मुद्दा सर यही है, क्राउड आपकी दस लाख हो सकती है आपकी रैली में, उसमें आप अगर आप क्राउड का सेगमेंटेशन करेंगे और उनका जो है पॉलिटिकल काइनेसिस देखेंगे तो बहुत से लोग उसमें ऐसे होते हैं जो कि वोटर होते ही नहीं, अठारह से कम उम्र के होते हैं। कुछ ऐसे होते हैं जो उस कॉन्स्टिट्यूएंसी के वोटर नहीं होते हैं, दूसरे के होते हैं। कुछ ऐसे होते हैं जो नए नए आए होते हैं, बाद में उनका वोटिंग डिसीजन चेंज हो जाता है, रैली में वो एंजॉय करने के लिए आते हैं, देखने के लिए आते हैं। तो ये बहुत सारे जो है सेगमेंट्स होते हैं, साइक जिसको पर्टिकुलरली देखा जाए तो साइकोसोमेटिक वो होता है। तो ज़रूरत इस चीज़ की है कि वोटर्स के बिहेवियर को देखा जाए, डिफरेंट तरीके के जो पॉलिटिकल ग्रुप्स सोसाइटी में होते हैं, रिलीजियस हो, सब ग्रुप्स हैं, उनके डायनामिक्स को देखा जाए और उसके हिसाब से स्ट्रेटजी बना करके फिर उसको टैक्टिकल वे में इम्प्लीमेंट किया जाए। और विपक्ष को मैं बोलना चाहूँगा, निराश होने की ज़रूरत नहीं है। कोई भी चीज़ सर इनविंसिबल नहीं है। ऐसा नहीं है कि बीजेपी बहुत बड़ा चैलेंज हो गया, इंदिरा के टाइम पे लगता था इंदिरा को हटाना मुश्किल है, समाजवादी पार्टी के टाइम पे लगता था कि उसको हटाना मुश्किल है, लेकिन अगर आप सही तरीके से काम करते हैं तो अभी भी सर हर आदमी के लिए इंडिया में स्पेशली एक नए, मतलब आप ये देखिए उनके लिए भी इतना बड़ा, सबसे बड़ा एग्जाम्पल दूंगा, आप देखिए दिल्ली में केजरीवाल, उन्होंने केवल दो साल के स्ट्रगल में <clears throat> पूरी की पूरी सरकार बना ली और बीजेपी को हरा दिया। तो मेरे कहने का मतलब स्कोप बहुत है आज की डेट में। वोटर जो है और यहाँ के जो डायनामिक्स है सर, वो बड़ा इतना ज़्यादा हर चीज़ जागरूक हो गई है, ट्रांसपेरेंट। अगर आपके पास मुद्दे हैं, आपके पास प्लान है, ओनली बार्किंग या बिना मतलब कि आप कुछ बोलते जाइए, इवेंट करिए, रैली करिए। पॉलिटिक्स और political consulting it is not merely managing the social media, T V media या रैली करना सर। जब तक उसमें आप स्ट्रेटजिक इनपुट, सोसाइटी की ज़रूरतों को क्या बदलाव चाहिए, उनकी क्या आप नहीं डालेंगे सर, तब तक आपकी क्राउड वोट में कन्वर्ट नहीं होगी। And this is only the biggest reason behind the failure of opposition.